यूपी सरकार की प्राविधिक शिक्षा मंत्री कमल रानी वरुण ने R9TV से खास बातचीत की है। उन्होंने कहा कि साफ सफाई को लेकर प्राविधिक शिक्षण संस्थानों को निर्देश किया गया है कि अगर किसी भी प्राविधिक शिक्षण संस्थान में गंदगी मिली तो सख्त कार्रवाई होगी। उन्होंने कहा कि ये छात्रों के भविष्य और स्वास्थ्य का सवाल है, अगर लापरवाही पाई गई तो कर्मचारी हो या प्रोफेसर, सब पर बड़ी कार्रवाई होगी।
सरकार की कैबिनेट मंत्री कमल रानी वरुण हमारे साथ हैं। मैम, प्राविधिक शिक्षा की बात करें तो क्या कुछ नया होने वाला?
चूँकि ये शिक्षा टेक्नोलॉजी की है और टेक्नोलॉजी के बारे में आप जानते हैं, टेक्नोलॉजी एक जैसी नहीं होती। हर दस साल बाद आप देखिए वो टेक्नोलॉजी बदल जाती है। मैंने यही चाहा था कि जो इस समय वर्तमान में टेक्नोलॉजी है, पुराना ख़त्म करके, जैसे पुरानी लैब वगैरह थी मैं उसको ख़त्म कर रही हूँ, उसमें नया जो टेक्नोलॉजी है वो उसमें आए, ऐसा मैं चाहती थी। और दो तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी थी जिसको मैंने चाहा था कि हमारे इंजीनियरिंग कॉलेज में आए। मैंने बच्चों से मुलाकातें की हैं, मैं जाती हूँ कॉलेजेस में जाती हूँ, उनके बच्चों से मैं पूछती हूँ कि तुम्हें क्या दिक्कतें हैं। सबसे ज़्यादा दिक्कत उनको यही थी कि वो जो पढ़ना चाहते थे उनको नहीं मिल पाती। अब चूंकि बहुत बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनके पास पैसे नहीं होते हैं, किताबें महंगी महंगी पाते हैं और लाइब्रेरी में भी इतना टाइम लगता है, उसमें भी लंबी लाइन होती है, किताबें जो चाहते हैं वो किताब भी वहाँ से नहीं पा पाते थे। तो हमने ये हमारे मन में पहले ही से था कि हम ई लाइब्रेरी का क्यों नहीं यहाँ पर एक व्यवस्था की जाए। और इसका कारण ये था कि मैं बहुत पहले एक बार अमेरिका गई थी, मैंने देखा था वहाँ कैसे बच्चों को, students को किस तरह से वहाँ से इस तरह के फ़ायदे मिलते हैं। तो मैंने यही चाहा था और वो मैंने किया और मेरी बातचीत हुई यहाँ पर सबसे, और अब वो लाइब्रेरी स्थापित हो गई है। हर बच्चा उसमें अपनी मनपसंद किताबें कहीं भी ले जाकर मोबाइल में एक टिक करे और तुरंत अपनी जो चाहता है वो पढ़ सकता है। ये बच्चों के लिए सबसे बड़ी हमने जो उपलब्धि दी है इस बार दी है इसमें।
मैम, एक और चीज़ है जो सरकार से अटैच पॉलिटेक्निक हो या अन्य कॉलेज में प्राविधिक शिक्षा के अंतर्गत जो आते हैं, कई बार उनमें डोनेशन जैसी बड़ी चीज़ें जो है इन्वॉल्व होती है, सरकार कैसे खास तौर पर इस तरह कॉलेज में अंकुश लगाएगी?
इसके बारे में हम क्या बताएं, और जैसा व्यवस्था चल रही है और हम लोग जितना चाहते हैं कि बढ़े फूले फले हमारा ये प्राविधिक शिक्षा में, और क्या कहूँ इसके बारे में।
तो ये थी कमल रानी वरुण जो साफ तौर पर कह रही थी कि जो प्रधानमंत्री भी चाहते हैं कि स्वच्छ भारत हो और उसी के तहत लगातार कॉलेज और प्रशासन को जागरूक किया जा रहा है।